So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Traders. So guys, आज हम बात करने वाले हैं रिलायंस कम्युनिकेशन लिमिटेड के बारे में। और देखा जाएगा इस तो स्टॉक में आज भले ही गिरावट यहाँ पर हमें देखने को मिल रही हो, बट कहीं ना कहीं ये दो रुपये का स्टॉक पिचानवे रुपये तक जा सकता है। तो गाइस, अनिल अंबानी का सबसे सस्ता शेयर है और बिल्कुल अनिल अंबानी कमबैक कर रहे हैं। गाइस, अगर देखा जाए रिलायंस इंफ्रा और रिलायंस पावर, इन दोनों में वो अपनी जो होल्डिंग्स है उनकी फैमिली अपनी हिस्सेदारी बढ़ा रही है, उसमें अपने स्टैक्स को बढ़ा रही है और साथ ही साथ उन दोनों के साथ ही आर कॉम को भी वो आगे ले जाने की कोशिश करेंगे। जिस तरीके से टी टी एम एल बढ़ा है, जिस तरीके से वोडाफोन बढ़ रहा है, भारती एयरटेल बढ़ रहा है, जियो अपना इतना बढ़ रहा है, तो ये भी टेलीकॉम सेक्टर का ही एक स्टॉक है आर कॉम. तो ये भी बढ़ने की पूरी कोशिश करने वाला है आने वाले टाइम में और तगड़े रिटर्न ये देगा ही देगा। और इसके चार्ट को अगर आप देखोगे तो चार्ट भी इसमें दमदार देखने को हमें मिल रहे हैं और चार्ट के हिसाब से तो क्लियरली पता चल जाता है कि स्टॉक आने वाले टाइम में दमदार रिटर्न देने वाला है। और बैक टू बैक कई सारे ब्रेकआउट्स इसमें मिले हैं और मैंने कई बार आपको बोला भी है कि गाइस खरीदारी करना है तो इसे खरीद लो, क्योंकि बाद में आपको मौका नहीं मिलने वाला। तो आर कॉम के बारे में आगे बढ़े उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना फोर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस अगर आप एक बिगिनर हो और आप ऐसे स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहते हो जो बिल्कुल उनके चार्ट्स जो है बिल्कुल बुलिश हो, तो ये स्टॉक सही है। तो आर कॉम यहाँ पर इसका करंट प्राइस चल रहा है तीन रुपये अस्सी पैसे का और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पचास पैसे तक स्टॉक में गिरावट हमें देखने को मिल रही है। वन पॉइंट थर्टी परसेंट के हिसाब से स्टॉक नीचे की ओर गिर रहा है, बट गिरावट है इसका मतलब ये नहीं है guys back to back stock गिरेगा ही गिरेगा। हो सकता है ये रिट्रेसमेंट करने की कोशिश कर रहा हो। तो इसके लेवल्स को हम जान लेते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे वन वीक चार्ट फ्रेम पर। तो वन वीक चार्ट फ्रेम पर हमने कई बार इसमें डिस्कशन किया है। <clears throat> तो गाइस अगर मान लीजिए आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो स्टॉक में तो वहाँ पे डबल आपका अमाउंट होगा ही होगा। यहाँ पर अगर देखा जाए तो इन पैटर्न्स आपको दिख रहे होंगे, काफ़ी बुलिश पैटर्न है। हाँ गाइस बुलिश पैटर्न ही है। यहाँ पर यहाँ पर हमें एक ब्रेकआउट मिल, यहाँ पर हमें एक रिजेक्शन मिला था, यहाँ पर रिजेक्शन मिला था, यहाँ पर रिजेक्शन मिला था। तो हमने इस लेवल को यहाँ पर ड्रॉ कर लिया और हम वेट करने लग गए ब्रेकआउट का। जब हमें ब्रेकआउट मिला तो डे बाय डे इसमें अपर सर्किट लगते रहे और स्टॉक आप देख सकते हो कि इस लेवल तक जा चुका था। लगभग पाँच रुपये से भी ऊपर ये स्टॉक चले गया था और उसके बाद फिर से इसे एक रिजेक्शन मिला। रिजेक्शन मिलने के बाद फिर स्टॉक नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर यहाँ पर हमें फिर से एक ब्रेकआउट मिला और ब्रेकआउट मिलने के बाद स्टॉक में हमें कंफर्मेशन हो गया था कि अब ऊपर जाएगा ही जाएगा। और स्टॉक लगभग चार रुपये तक गया और सीधा आया नीचे तक और यहाँ पर अभी रिट्रेस करके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है।
तो गाइस यहाँ पर हमारा टारगेट पाँच रुपये का ही रहने वाला है और स्टॉक बिल्कुल यहाँ से बढ़ने की कोशिश करेगा ही करेगा और इससे भी बड़े बड़े जो टारगेट्स है वो अचीव इसमें करने वाला है। सो गाइस हम पचानवे रुपये तक स्टॉक कैसे जाएगा? तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो इस पर्टिकुलर लेवल से पचानवे रुपये का ऊपर का टारगेट भी हम रख सकते हैं, बट हमने पचानवे रुपये का इसलिए रखा है क्योंकि यहीं पे रिटेस्ट करके स्टॉक बैक टू बैक नीचे की ओर आया था। आप देख सकते हो इसी पर्टिकुलर लेवल से स्टॉक में गिरावट आई थी काफ़ी बड़ी और उसी को हमने टारगेट रखा है। तो गाइस यहाँ पर बिल्कुल टारगेट अचीव हो गए होगा क्योंकि यहाँ पर लेवल्स हमें काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे हैं और ये धीरे धीरे पचानवे रुपये पचहत्तर पैसे तक जाने की कोशिश करेगा ही करेगा। जिस तरीके से T T M L back to back अच्छे रिजल्ट्स अच्छे रिटर्न्स दे रहा है और टाट यहाँ पर अगर देखा जाए वोडाफोन आइडिया भी बढ़ रहा है तो ये भी बढ़ेगा ही गाइस और आने वाले टाइम में अच्छे रिटर्न्स मिलने वाले हैं। सो कम यहाँ पर आर कॉम में अगर देखा जाए पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर तीस पैसे तक की गिरावट हमें देखने को मिल रही है। Minus seven point thirty two percent के हिसाब से स्टॉक गिर रहा है। सो वही अगर देखा जाए वन मंथ के टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर पिचासी पैसे तक स्टॉक यहाँ पर बढ़ गया है अट्ठाईस पॉइंट इक्यासी परसेंट के हिसाब से। तो बिल्कुल तगड़े रिटर्न स्टॉक दे रहा है गाइस। और देखा जाए यहाँ पर छः महीने के टाइम फ्रेम पर तो क्या कुछ हमें देखने को मिल रहा है। छः महीने के टाइम फ्रेम पर देखा जाए तो यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट साठ पैसे तक स्टॉक बढ़ गया है अठारह पॉइंट पिचहत्तर परसेंट के हिसाब से। बिल्कुल अच्छे रिटर्न्स इसमें हमें मिल सकते हैं। सो गाइस अब बढ़ते हैं आगे और देखेंगे आज क्या कुछ स्टॉक में हुआ। तो आज गिरावट ही है मॉर्निंग से। तीन रुपये नब्बे पैसे पे स्टॉक ओपन हुआ था, हाई भी तीन रुपये नब्बे का ही है। ओपन होते ही ये गिर गया और लो लगा दिया इसने लगभग तीन रुपये पचहत्तर पैसे का। मार्केट कैप के हिसाब से बिल्कुल ये मिड कैप स्टॉक है, one point zero three thousand crore के आसपास का इसका मार्केट कैप है और ये बढ़ने की कोशिश करेगा ही करेगा। और पाँच रुपये यहाँ पर आप देख सकते हो पाँच रुपये जीरो पाँच पैसे का इसका फिफ्टी टू वीक्स का हाई है और बावन वीक का लो जो है एक रुपये पचास पैसे का दिख जाएगा। तो यहाँ पर बात करते हैं अब क्या कुछ रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल्स हमें देखने को मिल रहे हैं। तो रेजिस्टेंस लेवल देखा जाए तीन रुपये पचानवे पैसे का है और सेकंड रेजिस्टेंस लेवल अगर देखा जाए तो यहाँ पर तीन रुपये पचानवे पैसे का दिख जाएगा और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल चार रुपये जीरो पाँच पैसे का दिखाई दे रहा है। सपोर्ट लेवल तीन रुपये पचहत्तर पैसे का है, सेकंड सपोर्ट लेवल तीन रुपये पैंसठ पैसे का और थर्ड सपोर्ट लेवल यहाँ पर तीन रुपये साठ पैसे का दिख जाएगा। तो यहाँ पर रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल हमने दोनों ही डिस्कस कर लिया। बात कर देंगे प्राइस परफॉर्मेंस की, तो क्या कुछ प्राइस परफॉर्मेंस है। तो प्राइस परफॉर्मेंस अगर देखा जाएगा इस थ्री इयर्स का तो यहाँ पर माइनस में है minus seventy two point sixty six percent और वन ईयर का देखा जाए तो यहाँ पर पॉजिटिव है seventy six point seventy four percent और ईयर ऑन हाफ का है minus two point fifty six percent यहाँ पर माइनस में। थ्री मंथ्स का फिफ्टीन पॉइंट फिफ्टीन परसेंट यहाँ पर प्लस में है और देखा जाए वन मंथ का twenty eight point eighty one percent plus में है और देखा जाएगा इस यहाँ पर वन वीक का minus two point fifty six percent यहाँ पर माइनस में दिखाई दे देगा।
सो अब बात करते हैं ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज़ की कि क्या कुछ ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। तो टू करोड़ के आसपास का यहाँ पर ट्रेड वैल्यू हमें देखने को यहाँ पर मिल रहा है। और एस्टरडे की अगर बात करूँ, थ्री करोड़ का ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी थ्री करोड़ की है। और वन वीक के एवरेज अगर देखा जाए, सिक्स करोड़ का ट्रेड वैल्यू और फोर करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। और वन मंथ का एवरेज यहाँ पर नाइन करोड़ का ट्रेड वैल्यू और फोर करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा गाइस। तो यहाँ पर ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज देख लिए हैं और यहाँ पर हमेशा से ही करोड़ में ही हमें दिखाई दे रही है। सो अब बात कर लेते हैं कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े। तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े अगर देखे जाए तो यहाँ पर आंकड़ों में 80 परसेंट जो लोग हैं वो बिल्कुल यहाँ पर बाय कॉल दे रहे हैं और जो सेवन परसेंट जो लोग हैं वो कह रहे हैं गाइस यहाँ पर सेल के लिए और थर्टीन परसेंट जो लोग हैं वो कह रहे हैं यहाँ पर होल्ड के लिए। तो इससे बड़ी बात क्या हो सकती है गाइस, आंकड़े काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। रेवेन्यूज़ की बात करें, रेवेन्यूज़ 2017 में कितना था, काफ़ी बड़ा था, छः हज़ार पाँच सौ चौपन करोड़। 2018 में कम हुआ, 4000 तक आ गया। 2019 में लगभग 4015 करोड़ तक आ गया। 2020 में एक एक हज़ार करोड़ तक और 2021 में तो 760 करोड़ पे आके रुक गया। नेट प्रॉफिट की अगर बात करें तो नेट प्रॉफिट 2017 का देख लेते हैं। तो 2017 का जो नेट प्रॉफिट है वो यहाँ पर 242 करोड़ है, 2018 का माइनस में है और 2019 में माइनस आठ सौ नब्बे करोड़, आठ सौ उनसत्तर करोड़, 2020 में दस हज़ार आठ सौ ग्यारह करोड़ माइनस में और 2021 में माइनस पाँच हज़ार आठ सौ ग्यारह करोड़ एम माइनस में है। सो गाइस अब बात कर लेते हैं यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। तो 89.17 परसेंट की होल्डिंग पब्लिक की है, प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पर 5.18 परसेंट की है और एफ I S और डी I S की होल्डिंग 2.17 परसेंट और अदर्स की है 0.76 परसेंट की। सो गाइस यहाँ पर rcom के बारे में काफ़ी कुछ बातें हम बस कर चुके हैं और वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.